विकेट सक्थ रखी गई है यकीन ज्यादा उच्छान मिलेगा आज गी इन बास को सब का स्वागत है कि इस खूब सूरत मैदान में टॉस के लिए यहाँ पर मौजुद है दोनों टॉस जीत के गेन बाजी करने का फैसला किया है आपके स्क्रीन पे है दोनों टीमों की खिलारी जो आज मैदान में उतरेंगे आप सब काई शानदार सीडिय में अमपाईज नई गीन के साथ पिच की तरफ बढ़ते हुए ओपनिंग बैटसन पिच की और बढ़ते हुए स्पिनर आए है अटैक में सब तयार इनिंग्स की पहली गेन के लिए शॉर्ट का नियांतर नहीं रख पाए बनले बाज स्पिन गेन बाजी खेलने के लिए क्रीस का बहुत अच्छा उप्योग कर दे हैं ये खराब गेन बहुत वाइड थी ये कीपर भी नहीं पकड़ पाए गेन बाज लाइन से चुकिये और वाइड बाल का इशारा और ये अमपायर बाइस का सिग्रल देती हुए बाज बाज को फसा दिया था इस मौके पे गेन बाज ने लेकिन कैच पकड़ने में खिलाडिया समर्थ रहे हैं देखना होगा क्या गेन बाज शॉर्ट पिश गेन की कोशिश करेंगे इस पिश पे किसी फिल्डर को मौका नहीं वहाँ पर और गेन सीधा सीमा रेका के बाहर जब ये फुल फॉर्म में होते हैं गेन बाजों के च्छके चुड़ा देते हैं आसानी से केला एक रन के लिए कप्तान ने अपने रिसोर्स को बहुत अच्छी तरह से यूज किया है ला जवाब टाइमिंग बढ़िया तरीके से गैप फूलना और चौका बटोरा दर्शकों ने बढ़िया माहौल बनाया है आज क्वालिटी क्रिकेट जो देखने मिल रही है उन्हें अच्छा शॉर्ट बस सिंगल ही मिलेगा स्पिनर को दूसरे छोर से लाया गया है पाउर प्ली की समापती कफटान आप दो से ज्यादा फील्डर्स 30 यार सिर्कल के बाहर रख सकते हैं ये शॉर्ट बढ़िया है अच्छी टाइमिंग और गैप में भी मिल जाएंगे चार रन ज्यादा अनुशासर से गेन बाजी करनी होगी अप रन रेट बढ़ाने के लिए थोड़े चांसिज लेने होंगे अप ये गेन फिर से डाननी पड़ेगी वाइट बॉल ख़वा पे कई थे गेन गैच्छ ट्रॉप मौका बनाया जरूर था गेबाज मटिया स्वाड और केंज सीधी बाउंडी लाइप की तरफ जाती होई के लिए विकेस को हाथ में रखना बहुत ही इपोर्टन होगा आसानी से खेलाए एक रण के लिए लिवाजों को जल्दी पैड़ अप करें